अस्सलामुअलैकुम, welcome to Junu's kitchen and lifestyle. आज मैं आप लोगों को ये दोनों इंग्रेडिएंट्स मिक्स करके प्रेशर कुकर में एक रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ। चावल को भिगो लिया है, ये नॉर्मल राइस है, बासमती नहीं है। तो ऑनियन मैंने हाफ़ किलो लिया है, स्लाइसेस करके कट कर लिया है और टोमेटो 250 ग्राम, मतलब जितना ऑनियन लेंगे आप उसका हाफ़ टोमेटो है, वो भी स्लाइसेस करके कट कर लिया है। प्रेशर कुकर में ऑयल डाल देंगे, two to three tablespoon oil और और घी डाला है मैंने। घी आपका वन टीस्पून या फिर इससे भी थोड़ा ज़्यादा, मतलब वन टेबलस्पून ही हो जाएगा, उसके हिसाब से डाला है। तो घी एंड ऑयल दोनों मिक्स करके डालने से अच्छा है। खड़ा मसाला थोड़ा सा डाल दिया है, जितना आप जो मतलब जो जो चीज़ें आपको पसंद है। और उसके बाद ऑनियन स्लाइसेस जो किया हुआ था, ऑनियन को सौटे कर लेंगे, एकदम डार्क ब्राउन होने तक सौटे होना है। स्लो फ्लेम में उसको करते रहेंगे और कवर कर लेंगे, थोड़ी देर बाद बाद चेक करेंगे। अब क्या है, प्रॉन क्लीन कर रहे हैं, बाहर वाला स्किन जो है वो ऑलरेडी निकाल दिया है और अभी जो एकदम ऊपर के साइड से ऐसा ब्लैक कलर का एक वेन आता है ना, उसको निकालना है। मतलब सब लोग बोलते हैं उसको निकाल के खाने में अच्छा है बोल के, मुझे इसका साइंटिफिक रीज़न पता नहीं है, बट बोलते हैं कि ये अगर खाते हैं तो स्टमक पेन होता है, तो मैं इसको निकाल देती हूँ। अब इसको वॉश करके क्लीन कर लिया है, पानी ड्रेन कर लेना है, बिल्कुल पानी नहीं रहना है इसमें। अब इसमें मसाला डाल देंगे। टू टीस्पून भर के भर के रेड चिली पाउडर लिया है और टू टीस्पून ऐसे ही ग्रीन चिल्ली पेस्ट बिल्कुल भर के भर के लेना है। टू टीस्पून सॉल्ट लिया है और अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप सॉल्ट ले सकते हो। टू टेबल स्पून कर्ड लिया है और लेमन जूसेस निकाल के एक फुल लेमन का जूस मैंने इसमें दे दिया है। एक लेमन का हाफ पीस जो जूस निकला हुआ है वो भी आप साथ में डाल सकते हो। आप सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सिंग करके मैरिनेट कर लेंगे, हाफ एन आवर या फिर मैक्सिमम वन आवर मैरिनेट करेंगे इसमें। तो प्रेशर कुकर में जो ऑनियन को सौटे कर रहे थे वो बिल्कुल डार्क ब्राउन हो गया। देखिए ये स्टेज बिल्कुल परफेक्ट है। आप जो टोमेटो स्लाइसेस करके रखा है उसको डाल देंगे इसमें और टोमेटो को एकदम सॉफ्ट होने तक इसको पका लेंगे। स्लो फ्लेम में ये सब कुछ कर रही हूँ मैं। अच्छी तरह से मिक्सिंग करके इसको भी कवर कर लेंगे, तब जाके सॉफ्ट हो जाएगा बिल्कुल। अब देखिए ये सॉफ्ट हो गया है, एक टेन मिनट्स ऐसा लगा है सॉफ्ट होने में। अब जो ग्रेवी हाफ एन आवर से ज़्यादा मैंने मैरिनेट किया करके रखा था उसको भी मिक्स कर देंगे और अब ये सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सिंग करके थोड़ी देर पका लेंगे। जो प्रॉन है इसमें एक फिफ्टी परसेंट कुक होने के बाद बाकी प्रोसेस कर लेंगे, तो इसके लिए वो कवर करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे।
अब हो गया है, देखिए ऑयल भी सेपरेट हो गया है, ऊपर ऑयल दिखाई दे रहा है। जो चावल भिगो के रखा है उसको पानी ड्रेन करने के बाद ऐसा उसमें मिक्स कर देंगे। तो प्रेशर कुकर में बहुत सारे लोगों को ये सब जो ग्रेवी मतलब बिरयानी टाइप्स जो होता है बनाना नहीं आता है, तो इसमें मैं टिप्स बताऊंगी। आप क्या है, धनिया का फ्रेश धनिया और फ्रेश पुदीना लीव्स जो है दे दिया है। एक एक हाथ में एक मुट्ठी में जितना आता है उतना ही लिया है मैंने। अब सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सिंग कर लेंगे और मिक्सिंग करके उसमें पानी देंगे। पानी क्या है, आपको अगर फोर कप चावल होता है तो टू कप्स पानी देना है, क्योंकि prawn gravy में भी ऑलरेडी पानी निकल निकलता है और प्रेशर कुकर में पानी बहुत कम चाहिए होता है। मैंने एक ग्रीन चिल्ली ऐड किया है। ग्रीन चिल्ली स्किप भी कर सकते हो, देने से बहुत अच्छा एक फ्लेवर आता है, इसलिए ग्रीन चिल्ली डाला है। तो पानी मैंने डाल दिया है अपना हिसाब से। वही है, फोर कप अगर चावल है तो टू कप्स पानी देना है। प्रेशर कुकर में थोड़ा कम पानी चाहिए होता है और ग्रेवी में से भी पानी निकला है ना। ये देखिए, इस स्टेज में आपको प्रेशर कुकर का कैप जो है वो बंद करना है। मतलब जब चावल और पानी दिखाई दे रहा है ना, थोड़ा थोड़ा पानी बॉईल हो रहा है ऐसा, उसी टाइम में प्रेशर कुकर का ऊपर का जो ढक्कन लगाना है, इससे पहले ढक्कन नहीं लगाना है, बिल्कुल पेस्ट जैसा हो जाएगा। एक तवा में अब स्लो फ्लेम में मैंने कुक कर लिया है सिर्फ वन विसल। देखिए कितना परफेक्टली प्रिपेयर हुआ है, प्रॉन का साथ में मिला हुआ एकदम अलग अलग दाना दाना राइस है ना। तो प्रेशर कुकर में जब भी आप ये सब बिरयानी या फिर पुलाव ऐसा टाइप्स का कुछ बनाएंगे तो ये ये सब टिप्स फॉलो करेंगे आपको तो रेसिपी बिल्कुल परफेक्टली आएगा और कोई भी शिकायत नहीं रहेगा, सबको अच्छा लगेगा। Thanks for watching my video. I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा आज का रेसिपी।